चाइना की दीवार को टक्कर देती है इस किले की दीवार। क्या है इस किले का रहस्य और क्या कहानी छुपी है इस किले के पीछे? आखिर क्यों नहीं कर पाया कोई इसका बाल भी बांका? तो आइए देखते हैं दोस्तों, इससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। समुद्र तट से 1100 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित कुंभलगढ़ किले को लेकर अनेकों कहानियाँ इतिहास में मौजूद हैं। जी हाँ, आपने विश्व की सबसे बड़ी दीवार the great wall of China का नाम तो सुना ही होगा, लेकिन आपको बता दें विश्व की दूसरी सबसे लंबी दीवार भारत के राजस्थान में स्थित राजसमंद जिले में कुंभलगढ़ किले की दीवार है। इस दीवार की लंबाई लगभग 36 किलोमीटर है और इसकी चौड़ाई 15 से 25 फीट है। इस किले का निर्माण महाराणा कुंभा द्वारा 15वीं शताब्दी में किया गया था। इस किले को बनने में लगभग 15 साल का समय लगा था। किले के निर्माण के बाद महाराणा कुंभा ने इस किले को सिक्कों पर अंकित करवाया था। तो आइए दोस्तों, अब बात करते हैं इस किले के निर्माण को लेकर दिलचस्प कहानी क्या है। कुंभलगढ़ किले को लेकर इतिहास में अनेकों कहानियां मौजूद हैं। इस किले के निर्माण की कहानी बेहद दिलचस्प है। 1443 में राणा कुंभा ने इस किले का निर्माण कार्य शुरू करवाया, लेकिन लगातार किले के निर्माण कार्य में अड़चनें आने लगी और निर्माण कार्य आगे नहीं बढ़ सका। राजा इस बात से बेहद परेशान हो गए। उन्होंने इससे चिंतित होकर एक संत को बुलाया। संत ने इस किले की भूमि को देखकर बताया कि इस किले का निर्माण कार्य तभी आगे बढ़ेगा जब इस जगह पर कोई मनुष्य अपनी इच्छा से बलि देगा। यह बात सुनने के बाद राणा कुंभा काफ़ी चिंतित हो उठे। महाराजा को इस अवस्था में देख संत ने कहा कि मैं खुद इस किले के लिए अपनी बलि दूंगा। इसके लिए उसने राजा से आज्ञा मांगी और कहा कि उसके लिए उसे पहाड़ी पर जाने दिया जाए और जहां पर उसके कदम रुक जाएं वहां उसे मार दिया जाए। उस स्थान पर देवी का एक मंदिर भी बनाया जाए। संत के बताने के अनुसार ऐसा ही हुआ और वह 36 किलोमीटर चलने के बाद रुक गया। यहाँ पर उसका सर धड़ से अलग कर दिया गया और इस स्थान पर एक देवी के मंदिर का निर्माण करवाया गया। तो अब बात करते हैं इस किले का कोई क्यों नहीं बाल बांका कर पाया। राजपुताने की आन बान शान को प्रकट करता यह किला अपने साथ कई दिलचस्प कहानियों को लेकर खड़ा है। इस किले को जीतने के लिए इस पर कई आक्रमण हुए। इस दुर्ग पर पहला आक्रमण महाराणा कुंभा के शासनकाल में महमूद खिलजी ने किया, लेकिन वह इस किले को जीतने में नाकामयाब रहा। इसके बाद गुजरात के सुल्तान कुतुबुद्दीन ने इस दुर्ग पर आक्रमण किया, लेकिन वह भी असफल रहा।
इसी प्रकार इस किले की दीवार इतनी मज़बूत है कि कोई भी शासक बाहरी आक्रमण नहीं कर पाया। तो दोस्तों, इस किले का एक काला सच भी इतिहास में मौजूद है। महाराणा कुंभा, जिन्होंने इस किले का निर्माण करवाया और जिनकी तलवार से दुश्मन भी थरथरा जाता है, उनकी हत्या उनके पुत्र उदय सिंह ने ही मेवाड़ का महाराणा बनने के लिए छल से कर दिया था। लेकिन सामंतों ने उन्हें महाराजा के रूप में स्वीकार नहीं किया, जिसके बाद उनके दूसरे पुत्र रायमल मेवाड़ के राजा बने। आपको बता दें दोस्तों, कुंभलगढ़ किला यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में शामिल है। तो दोस्तों, जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए।